नमस्कार and I welcome you all to StudyIQ. मैं हूं prashant dhawan. नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। यूएसए ने तीन इंडियन कंपनीज पर सैंक्शंस इंपोज कर दिए हैं। रीजन क्या है? यूएस कह रहा है कि ये इंडियन कंपनीज हेल्प कर रही थी ईरान और रशिया को मिलिटरीली। बहुत ही मैं कहूंगा बड़ी बात है और इंडियन गवर्नमेंट डेफिनेटली इसका रिस्पॉन्ड करने वाली है। यहाँ पे आप देख पाओगे article, US sanctions over a dozen companies. हाल ही में आपको पता होगा ईरान ने एक बड़ा अटैक किया था इजराइल पर, 300 से ऊपर ड्रोन्स मिसाइल्स ये बरसा दिए ऑल ओवर इजराइल। हालांकि एक भी इजरायली नागरिक की मौत नहीं हुई, मगर यूएसए ने इन अटैक्स के रिस्पॉन्स में ईरान पर सैंक्शंस इंपोज कर दिए हैं। ना सिर्फ यूएस, इवन यूके ने भी बहुत सारे सैंक्शंस इंपोज कर दिए और बहुत ही जल्द आप देखोगे यूरोपियन यूनियन भी यही करेगा। नाउ इस प्रोसेस में जब ये दर्जनों कंपनियों पर यूएस सैंक्शंस इंपोज कर रहा था, तीन कंपनियां इन्होंने इंडिया की भी चूज कर ली और ये कहा कि ये कंपनियां एक्चुअली हेल्प कर रही थी ईरान की। अब यहां पे आप कहोगे वेट, इंडियन कंपनियां ईरान की हेल्प कैसे कर रही थी? वेल, ये समझने के लिए सबसे पहले आपको जानना होगा शहीद 136 ड्रोन्स के बारे में। हाल ही में जो बड़ा अटैक ईरान ने किया था इसराइल पर, इनमें ड्रोन्स भी शामिल थे और ईरान ने बहुत सारे जो ये ड्रोन्स हैं ना शहीद 136 ये बरसा दिए थे इसराइल पर। हालांकि ऑलमोस्ट सारे ड्रोन्स ही यूएस और इसराइल ने, इवन यूके ने भी शूट डाउन कर दिए थे हवा में ही। मगर ये ड्रोन्स सिर्फ इसलिए news में नहीं है, आपको पता होगा जब रशिया को हथियारों की कमी पड़ रही थी अगेंस्ट यूक्रेन, तब उस वक्त ईरान ने बहुत सारे मिसाइल्स और ड्रोन्स ये भेजे थे रशिया को। और ज्यादातर ड्रोन जो ईरान ने भेजे हैं ना रशिया को, वो है शहीद 136। नाउ इन ड्रोन्स पर यूएसए की लंबे समय से नजर थी। ये ड्रोन्स रशिया यूज कर रहा है, ये ड्रोन्स ईरान यूज करता है टू अटैक इसराइल। और जो कंपनी इन ड्रोन्स को एक्सपोर्ट करती है ये है सहारा थंडर। हालांकि जो इसका नाम आप अगर ईरान में देखोगे ना तो वहां पे सहारा थंडर की जगह ये लोग टोंडोर सहारा यूज करते हैं। मगर यूएस की इंटेलिजेंस ने ये बात बताई है कि कहने को तो दूर से आप ये कंपनी को देखोगे ना, आपको लगेगा सिंपल सी कोई ईरानियन कंपनी है, बिजनेस कर रही है, कोई इतनी प्रॉब्लम की बात नहीं है, मगर रियलिटी में सहारा थंडर को कंट्रोल करती है ईरान की मिलिट्री, एक्चुअली ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स, जो बाय the way USA की नजर में एक आतंकवादी संगठन है। आपको याद होगा मैंने इस पर वीडियो बनाई थी। तो जो ये कंपनी है सोरा थंडर, इनका काम ये था कि ये लोग जो ये ड्रोन्स हैं ये रशिया तक पहुंचाते थे। अब क्वेश्चन यहाँ पर यही आता है कि रशिया तक ये ड्रोन्स कैसे पहुंचाए जाएंगे। ऑब्वियसली आपको शिपमेंट चाहिए होंगी, बहुत सारे ड्रोन्स या फिर मिलिट्री इक्विपमेंट जब आपको भेजना है एक और कंट्री में तो आपको वेसल्स चाहिए। और सोरा थंडर के पास इतनी वेसल्स खुद की थी नहीं, इतनी कार्गो शिप खुद की नहीं थी। तो इन्होंने क्या किया कि दुनिया भर में कई कंपनियों को यह कहा कि हम आपको पैसे देंगे, ये कार्गो है, इनको बताया नहीं कि एक्चुअली में कार्गो में था क्या। मोस्ट प्रॉब्ली देखो, जो तीन इंडियन कंपनियों पे आरोप लगे हैं कि ये ईरान के बिहाफ में जो ये कंसाइनमेंट है यूएवी के, ड्रोन के, ये ईरान से लेके जा रहे थे रशिया में, मोस्ट प्रॉब्ली इंडियन कंपनीज को पता भी नहीं होगा कि ये लोग कर क्या रहे हैं। और एक अनफॉर्चुनेट बात है कि ये जो तीन कंपनियां हैं, एक तो जेन शिपिंग, फिर पोर्ट इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, फिर C art ship management private limited, इन तीनों कंपनियों पर यूएसए ने सैंक्शंस इंपोज कर दिए हैं। क्यों? क्योंकि ये तीनों कंपनी सपोर्ट कर रही थी सोरा थंडर को। नाउ ऑब्वियसली इंडियन गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी नहीं है ईरान को सपोर्ट करने की। क्लियरली इन कंपनियों को भी प्रॉपर इंफॉर्मेशन ईरान की तरफ से नहीं दी गई होगी कि ये लोग कर क्या रहे हैं, और अब ये लोग बुरा फंस चुके हैं। अमेरिकन सैंक्शंस का मतलब मोस्ट प्रॉब्ली ये है कि इंटरनेशनल मार्केट में बहुत कम कंपनियां इन कंपनी से सर्विस लेना चाहेंगी, क्योंकि यूएस सैंक्शंस यूजुअली एक कंपनी को बिजनेस के हिसाब से आइसोलेट करने के लिए बनाए जाते हैं। हालांकि देखना होगा कि अमेरिकन सैंक्शंस का इंपैक्ट इंडियन कंपनीज पर क्या होगा, बट अपने आप में मैं कहूंगा ये बहुत ज़्यादा शॉकिंग बात है कि यूएस ने डायरेक्टली ये सैंक्शंस इंपोज कर दिए हैं। इन्होंने इंडिया से बात भी नहीं करी, मोस्ट प्रॉब्ली इंडियन गवर्नमेंट से बात करते, एक जांच बिठाते कि आखिर हो क्या रहा है, इंडियन कंपनीज यहाँ पे इन्वॉल्व क्यों हो गई। आई थिंक इवेंचुअली उसके बाद ये एक्शन ले सकते थे, तब समझ में आता, मगर यूनिलैटरली अपनी तरफ से तीन इंडियन कंपनीज पर सैंक्शन लगा देना ये गलत है। और अभी चिंता की बात तो ये है कि पॉसिबिलिटी है कि यूरोपियन यूनियन भी ऐसे सैंक्शंस इंपोज कर दे। हालांकि ये लोग इंडियन कंपनीज को कवर करेंगे या नहीं करेंगे इसको लेकर अभी क्लैरिटी है नहीं, मगर यूरोपियन पार्लियामेंट में बिल्कुल इस पर वोटिंग हुई है और ओवरवेलमिंगली सभी जो एमपी हैं यूरोपियन पार्लियामेंट में सबके सब कह रहे हैं कि ईरान पे सैंक्शन इंपोज करने होंगे, क्योंकि ईरान ने गलत तरीके से अटैक किया था इसराइल को। और अगर यहाँ पे आपका सवाल है कि सैंक्शंस मतलब कि प्रतिबंध, यूएसए ने सैंक्शंस इंपोज कर दिए इंडियन कंपनीज पर, तो क्या अब इंडिया और यूएस के रिलेशंस खराब होंगे? वेल, इसका आंसर है नहीं, और मैं कॉन्फिडेंटली नहीं इसलिए बोलूंगा क्योंकि इससे पहले अगर हम हिस्ट्री देखें तो एक इंडियन कंपनी पर सैंक्शन लग चुके हैं बिकॉज ऑफ ईरान ऑयल, और उसके बाद कुछ खास हुआ नहीं था, इंडिया ने ज़्यादा प्रोटेस्ट किया नहीं, और ऐसा नहीं है कि इंडिया यूएस के रिलेशंस खराब हो गए थे। मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल दे रहा हूँ 2002 का, यहाँ पे आप देख पाएंगे आर्टिकल, जी हाँ ये सब चीज़ें मुझे याद रहती हैं। यूएसए ने उस वक्त एक इंडिया बेस्ड कंपनी थी, इस पर सैंक्शन इंपोज कर दिए थे क्योंकि ये कंपनी ईरान से ऑयल परचेज कर रही थी और बाद में दूसरे कंट्रीज को एक्सपोर्ट कर रही थी। ये एक मुंबई बेस्ड कंपनी थी और उस वक्त जब ये न्यूज़ आई तो ऑब्वियसली इंडिया में कई लोग गुस्सा थे, मुझे भी पर्सनली काफ़ी मतलब एंगर फील हो रहा था, क्योंकि अगेन देखो बात यही आती है, इंडिया ने हमेशा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टांस ये रखा है कि सैंक्शंस कौन लगाएगा, यूएन, यूनाइटेड नेशंस, जो विश्व की पंचायत है, वहां पे जाकर डिसीजन होगा कि ठीक है किसने गलत काम किया है, किसको दंड मिलना चाहिए। क्या यूएन ने कोई सैंक्शन लगाए? नहीं लगाए। यूएस अपनी तरफ से खुद को एक अथॉरिटी क्यों मान लेता है कि ये दुनिया को बताएंगे कि तुम गलत कर रहे हो, तुम सही कर रहे हो। तो एज एन इंडियन देखो, उस वक्त मुझे बुरा लगा था, आज भी बुरा लग रहा है और अपने आप में मैं कहूंगा गलत है। और इवेंचुअली यूएस को ये प्रैक्टिस छोड़नी होगी कि जहां भी इनको दिखता है कि कुछ प्रॉब्लम है, ये सैंक्शंस इंपोज कर देते हैं। हालांकि मैं ये कहूंगा कि यूएसए ने इंडिया को सैंक्शंस के मामले में, इंडियन गवर्नमेंट को सैंक्शंस के मामले में काफी हद तक बचा के रखा है compare to other countries. S four hundred missile defence system China ने परचेज किया, चाइना की मिलिट्री के ऑफिशियल्स को लगे सैंक्शंस। एस फोर हंड्रेड टर्की ने परचेज किया, टर्की पे लगे सैंक्शंस। इंडिया पे अभी तक उस टाइप के सैंक्शंस लगे नहीं है, मगर जिस तरीके से हमारी कंपनीज को भी टारगेट किया जा रहा है ये गलत है। और आने वाले समय में जैसे जैसे इंडिया इकोनॉमिकली और ग्रो करेगा, आप देखोगे पॉसिबिलिटी है कि इंडिया इन सैंक्शंस का जवाब भी दे कि अगर यूएस इंडियन कंपनीज पे सैंक्शन लगाता है तो हम भी किसी यूएस कंपनी को पकड़ के कह सकते हैं कि आप पर हम सैंक्शंस इंपोज करते हैं। बात यहां पर मेन है एक कंट्री की प्राइड की, कि क्या एक कंट्री दूसरे कंट्री से इतना बड़ा है कि वो डिसाइड करेगा कि दंड किसको मिलना चाहिए। तो देखिए, इंडियन गवर्नमेंट ऑब्वियसली इस इशू पर रिएक्शन देने वाली है। इलेक्शन का टाइम चल रहा है, मोस्ट प्रॉब्ली रिएक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग भी होगा, तो देखना होगा कि इवेंचुअली यहाँ पर होता क्या है। कुछ मेजर डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए बाद में एक अपडेटेड वीडियो लेके आऊंगा। नाउ फाइनली आपसे यहाँ पे एक सवाल पूछूंगा, इस साल टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप है, उम्मीद करता हूं भारत जीत जाए इस बार, बहुत टाइम हो गया एक आईसीसी टूर्नामेंट की ट्रॉफी हम नहीं जीते। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि ICC men's T twenty world cup 2024 जो होगा, इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन बन चुके हैं। ये हैं यहाँ पे आपकी options, M S Dhoni, Lionel Messi, Usain Bolt या फिर डोनाल्ड ट्रंप। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट मैसेज, अगर आप upsc एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके पास टाइम है, एक दो साल का आप कॉलेज स्टूडेंट हैं, आप रुक के आराम से प्रिपेयर करना चाहते हैं upsc एग्जाम के लिए, तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। अगर आप मोबाइल फोन पे हैं तो आप studyiq की जो ऐप है ये भी कर सकते हैं डाउनलोड, और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे studyiq के वेरियस कोर्सेज। studyiq के प्लेटफॉर्म में स्टॉक मार्केट से लेकर UPSC, SSC, UPSC optional various courses available हैं, स्टेट पीसीएस कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, यहाँ पे आप देख पाएंगे। और जो हमारा फ्लैगशिप कोर्स है UPSC P2I course, P2I इसलिए इसको कहा जाता है क्योंकि प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक ये कोर्स आपकी हेल्प करेगा। इसे आप परचेज कर सकते हैं यहाँ पर कोड PD10 लगाकर। नाउ यहाँ पे आपको और भी बहुत सारे कोड्स दिख रहे होंगे, सिविल और वेरियस और कोड्स हैं। ना इन कोड्स को आप अगर यूज करते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। अगर आप यूज करते हैं कोड PD10 तो आपको मिलेगा यहाँ पर maximum discount possible. So use the code PD10 and save money. By the way, इस कोर्स में आपको 30 महीने की वैलिडिटी मिलती है, तो मतलब कि पर मंथ आप हजार रुपए से भी कम पे कर रहे होंगे for your UPSC preparation. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always may the gods watch over you.